हेलो और वेलकम बैक तो राजा वस्ती यूट्यूब चैनल और बहुत सारे लोगों का ये रिक्वेश्ट था कि सर अगर हम आफ कैमरा फ्लैस फोटोग्राफी करें तो उसमें ट्रिगर और फ्लैस को किस तरीके से सेट करते हैं तो आज हम ट्रिगर और फ्लैस के सेटप के बहुत स्वागत है और अगर इसके बारे में आपको डिटेल जाना है तो आप मेरी वेबसाइट www.rajaavasthi.com इस वेबसाइड में जाके आप सारा कुछ डिटेल देख सकते हैं तो दोस्तों चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम देखते हैं कि Godox का ये X1 ट देखते हैं तो आप इसी तठीन करणा हैं तो आप इसी तरीके से सीटिंग कर सकते हैं बहुत ही में बहुत ही सिंपल और बहुत आसान तरीके से आपको आज का ये वीडियो बताने वाला हूँ तो दोस्तों चलिए देखते हैं हम किस तरीके से इसे और trigger को set कर सकते हैं आफ camera flash के लिए तो इसे set करने के लिए सबसे पहले हमको यहाँ से trigger on करना है मैंने trigger on किया यहाँ से यह trigger मैंने on कर दिया अब आपको trigger में पहले setting देखने हैं Trigger में देखिए तीन चीज होती है, एक होता है Channel, एक होता है Group और एक होता है Mode, तो यहाँ पर देखिए Channel ग्रूप A, B और C है, और modes जो है, manual mode, यहाँ पर देखिये M लिखा हुआ है, इसके अलावा Channel जो है, वो है मेरा One, तो अगर अब मैं देखूँ कि भई मेरे पास एक ही फ्लेश है भी तो इस फ्लेश को मैं चैनल नमबर वन में रखूँगा और ग्रूप A या भी जो भी मैं सैट करना चाहूँगा उसमें रखूँगा अब इसके बार आपको सैट करना है ग्रूप तो यहाँ पे देखे ग्रूप दिया हुआ है ग्रूप पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ग्रूप ब्लिंक करने लगेगा modes के बटन है यह zoom का बटन है इसे देखते हैं हम इसे किस तरगे से set करते हैं तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले mode दिया हुआ है तो याद रखें अगर आपको Godox V860 या V1 को set करना है off camera flash तो आपका जो flash है वो पहले slave mode में होना चाहिए तो यहाँ से आप यहाँ पर देखिए यह Z वार जो option है इसे जब आप प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ से यह orange color का जब display होगा और यहाँ पर wifi का option on हो जाएगा तो यह चला जाएगा आपका slave mode में और slave mode में जाने के बाद आपको इसे ले लेना है यहाँ से क्लिक करके manual याने की M mode में तो यह हो गया है मेरी manual अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया हुआ है group तो यह जो group है यह A में है और यहाँ पर देखिए group का button यहाँ नीचे पर show कर रहा है इसे मैं एक बार click करता हूँ तो यह group B हो गया अगर आप एक बार और ग्रूप C हो जाएगा एक बार और करूँगा तो group D हो जाएगा तो इस तरह के से आपके जो भी trigger में आपने group set किया मैंने B set किया था तो मैंने यहाँ पर भी इसे B में set कर दिया अब आते है channel setting के उपर तो channel setting के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर जाना है menu में menu में जाएंगे और यहाँ पर देखे channel function जो है उसमें आप आएंगे नीचे इस तरीके से scroll करके तो यहाँ पर देखे channel दिया हुआ है इस channel के अंदर आप यहां से इस button को press करके अंदर चले जाएंगे और यहां से आप इसे 1, 2, 3 जो भी channel में आप set करना चाहते हैं जैसे कि मेरा channel 1 है तो मैंने आप channel 1 में set कर दिया अब इसके बार वापिस है मैं menu में click करेता हूँ अब एक बार मैं इसे trigger को click करके देखता हूँ कि क्या यह set हुआ है या फिर नहीं हुआ है तो देखें यह बराबर set हो गया है और इस तरीके से आप अपने किसी भी Godox के flash को आसानी से set कर सकते हैं तो दोस्तो इसमें सबसे main चीज है अभी तो आपने देखा कि इसे हमने set कैसा किया अब आप एक चीज याद रखेगा अगर आप 2 या 3 flash यूज़ कर रहे हो तो आप channel 1 ही रखिए लेकिन group अलग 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 रखिए इसके लिए आपको बार-बार जाने की जड़रत नहीं है यहने की जब भी आप setting करें तो channel 1 ही होना चाहिए लेकिन group अलग अलग होने चाहिए तो इस तरीके से आप 4-5 flash को अच्छे से set कर सकते हैं चैनल 1 की हो सपोज मैंने इसे group B में रखा है back flash जो मैं यूज़ कर रहा हूँ उसे मैं group C में रख लूँ और उसकी light मैं यहीं से कम जारा कर सकता हूँ तो यह funda होता है इस तरीके से आप site कर सकते हैं अपने Godox के flash और trigger को तो I hope आपको आज का यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आज का यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो फटा फट लाइक शेर और कमेंट कर दीजे हमारा इसके उपर अगला वीडियो होगा वीवन का जो flash है उसे हम outdoor में shoot करके देखेंगे और आप वो वीडियो देखना मत भूलेगा तो आज का यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हाँ प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और साथ इसाथ आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं वहाँ पे आप हमारा वर्क देख सकते हैं तो आज का यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो म चैनल की वाचिंग